हेलो ब्लेडर्स एन्वेल करूं तो चैनल बीवी एक्स्ट्रेमर तो गाइज आज की दूए में हम लोग बात करने वाले बीवलिट मेगा फोर्स एपिसोड नाइन के बारे में और मैं कौनू मेरा भी यूट्यूब चैनल है और में चला करना में असके बेवर लिंक डिस्क्र करना और मैं भी एक बीवलिट का यूट्यूबर ही हूँ तो गाइज चलो यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं एपिसोड नाइन के स्टार्टिंग होती है और ब्रुकलीन एज जग्या जाता है और वहीं पर इसको फ्री मिल जाता है लेकिन ब्रुकलीन फ्री को देखकर चौक जाता है कि फ्री डेला होया क्यों प्रैक्टिस नहीं कर रहा है तभी ब्रुकलीन फ्री के पास जाता है और पूसता है कि तुम्हें प्रैक्टिस नहीं करनी है और free धीरी से जवाब देता है कि उसको practice नहीं करनी क्योंकि उसको practice बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो कहता है कि उसको be bleed यानिक उसका be bleed फैफ नहीं अब उसको पूरा का पूरा भरोसा है और Brooklyn मन में सोचता है कि ये कुछ दगड़ा ब्लेडर लग रहा है तो फिर free जवाब देता है कि उसको practice नहीं करनी और वो ये जवाब देता है कि उसको पता भी नहीं कि उसका opponent कौन है और तभी Brooklyn बताता है कि वही उसका opponent है और वो दोनों बहुती अच्छी दोस्त बन जाते हैं जी revolution टीम airport से आई रही थी क्योंकि जी revolution टीम मैक्स की माँ को छोनने गई थी तो इसी के चलते मैक्स का थोड़ा भी लगता है कि वह अपनी मैच भी हार गया था और अब उसकी माम भी चलते गए थे फिर अगले दिन free और Brooklyn stadium में पहुंचते है Brooklyn attitude में free को कहता है कि वो Brooklyn को कभी भी नहीं हाना सकता और सारी audience भी कहती है कि Brooklyn तुम ही जाओ तुम जीच जाओ और इसी के साथ free डेलाओया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और फिर क्या होता है फिर दोनों stadium पर आते हैं और 3-2-1 करके मैच स्टार्ट हो जाता है लेकिन Brooklyn ऐसे ही खड़ा होता है और free डेलाओया भी चिप चाप खड़ा हुआ होता है और दोनों के बेवलेट स्पिन कर रहा होते हैं लेकिन जब Brooklyn कहता है कि जाओ ज्यूज अपना attack दिखाओ तो free डेलाओया कुछ भी नहीं करता है और सबका ऐसा लगता है कि free डेलाओया ने बहुत ही slow launch कर रहा है उसका launch गलत हो चुका है लेकिन जब भी Brooklyn का Zeus फैफने को टकर देता है तब free का बेवलेट यानि के फैफने और भी जादा अच्छे से गुमने लगता है Brooklyn बहुती जादा परेशानी में आ जाता है उसको बहुती जादा परेशानी होने लगती है फिरी को हराने कलिए और वो चिंदा में आ जाता है कि अब फिरी को कैसे हराएगा और तभी Brooklyn Zeus को order देता है Zeus को बोलता है कि जाओ Zeus अपनी ताकत दिखा दो और तभी फिरी का जो बेवलेट होता है उसकी point जो driver होता है उनी इसे को जुग जाता है और अटैक मोड में चले जाता है और वो Brooklyn यानि कि Zeus के हमले से बच जाता है और फिरी डेलाय का बेवलेट फैफनियर स्टेडियम के साइड में स्पिन करने लगता है फैफनियर और जीयूस स्टेडियम में स्पिन करते रहते हैं और इससे मैच थोड़ा बोरिंग हो जाता है लेकिन फिर फिरी बोलता है कि त हमारे ने इतना ही दम है और इससे Brooklyn को बहुत ही जादा गुसा आ जाता है और फिर Brooklyn और Free दोने डिसाइट करते हैं कि चलो अब मैच खतम करते हैं और तभी Brooklyn अपना King of Darkness अटेक यूस करता है और फिर Brooklyn भी अपना अटेक इस्तमाल करता है और Brooklyn भी कहता है कि Gast, Spin or Spin Still or Nothing Break जैसे ब लेकिन फिरी जो होता है वो बहुती जादा डार्कनेस जग्या पर चले जाता है उसको पता नहीं चलता है कि वो कहा जा रहा है और एक काली नदी के ना डुपता हुआ चले जाता है और यही कास बात होती यूस के King of Darkness अटेक की और फिर क्या होता है कि Brooklyn का जो बीवलेड होत हो जाता है और यार इससे यार फिरी को बहुती जादा दुख एक तरह से यह होता है कि जो फिरी का जो बीवलेड होता है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जुका होता है और फिरी पूरा का पूरा बेहोश हो जाता है और नहीं पर ही क्रिस्टेन आती है और फिरी को व और ब्रुक्लीन मेफ चीच चुका है तो आगे क्या होगा बाकि की स्टोरिया आपको पता चले गी भीकषब 10 में और गाईज चैनल बन नई आए तो चैनल को सब्सक्राइब करो और यार यह वीडियो को लाइक करो और यार थैंक्स यार बीबी एक्स्क्रीमर का उने मुझे उनकी चैनल को नाने के मुखा दिया तो उसके लिए थैंक